थाइराइट जैसी बिमारी आजका लाम हो गई है, दस में से हर पांच वे व्यक्ति को यह समस्या हो रही है अंग्रेजी दवायों से सौ फिसद लाभ नहीं मिलने के कारण लोग अब आयुरवेद की तरफ रोक कर रहे हैं इसके इलाज के लिए लोग कई घरेलू नुक्सों का सहारा लेते हैं हाल ही में यह दावा किया जा रहा है कि यह गिलास पानी में पांच तुलसी के पत्ते मिला कर पीने से थाइराइट की समस्या खतम हो सकती है इस दावे ने कई लोगों का ध्यान आकरशित किया है लेकिन क्या सच में असरदार है इस बारे में विशसग्य ने अपनी राय जाहिर की है आईए जानते हैं मैं डॉक्टर प्रियंका सुन हूँ मैं आरवेद में मेडिसिन डिपार्टमेंट में एमडी पेजडी हूँ और मैं आज क्या रहे हैं चिकिसाले नगर बलिया में चिकिसाधिकारी के पत्पे कारे रहत हूँ अब बलियुक्तिक है उसके अपने हॉर्मॉन स لखकते हैं तो आप तोल्सी सो अपने हॉर्मॉन तो नहीं बना आप चैल्शाम लॉस होता है, तो उसका हड़ियों में पीन होता है, ठकान लगती है या फीवरिश फीलिंग आती है, तो कुछ हद तक सिम्टम्स को आप तुलसी के प्रयोक से कंट्रोल कर सकते हैं, तो कि तुलसी जो होता है कैल्शाम, आइरान, बहुत सारे अजल्शालिक ए टूस में निकाल कर और उसको आप सीवन कर सकते हैं पर यह चिकित्सा नहीं है कि साके लिए तो आपको चिकित्सा नहीं है कäter सक्षब कि ना प्रली की तुलस के पत्तों के सेवन करने से था. थाइराइड पूरी तरह से खतम होने की जो बात है ये कहीं ने कहीं भ्रम है हाँ ये जरूर है कि तुलसी के पत्तों का शेवन करने से थाइराइड से होने वाली अन्य तमाम समझ्याओं में कुछ राहत जरूर मिलती है लेकिन इसको पूरी तरह से खतम करने के लिए जिकित् लेना ही पड़ता है लोकल एटीन के लिए बलियां से सनंदन उपाध्याई की रिपोर्ट